जमूरे तेरी गुद्धी कैसे होगी मन क्योंकि अकल की सारी बाते इस बोरे में बंद तो चल मेरे छोड़ा खाल दे ग्यान का बोरा लेकिन हजूरे आला इस पर तो लगा है ताला अरे क्या चीज है तेरे लिए छोटा सा ये ताला जोर लगा के तोड़ दे मेरे लाला है है इसे मैं खोलता हूँ काखागा की चाबी से खुल जाए ग्यान का ताला शिक्षा सबको मिले छटे अग्यान का बादल काला बच्चे बूढ़े पढ़े पढ़े बालक और बाला शिक्षा बन जाए जनता का बर्ची भाला नहीं वपोती नहीं विरासत शिक्षा पैसे वालों की सबको शिक्षा मिले हटे जहालत सदियों सालों की गिली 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 फूर्ण हरे जरूर थे बुतल से पिलाने की तुम्हें दूद तो पूरा उतर रहा है ना तो फिर तुम भेजना अपने आदमी को मेरे पास बताने किसने उसे ये बोतल के पट्टी पढ़ा दी है सुनो एक बात अच्छी तरह काढ़ बान लो बच्चों को तीन चार महिने तक मा के दूद के सिभा और कुछ नहीं चाहिए होता इससे बच्चा तंदूरिस भी रहता है और कही तरह की बिमारों से बच्टा है मा का दूद आसानी से पच्टा भी है और पेड भी नहीं बिगारता पुल्टे जो लोग बोतल से पिलाते हैं ना उन लोगों के बच्चे को तरह-तरह के बिमारिया लगे रहती है क्योंकि पोतल के जितने अच्छी तरह से सफाई होनी चाहिए उत्ता जंज़त तो कोई करता नहीं हाँ अगर किसी वज़े से मा को दूद नहीं उत्रे या कम उत्रे तो दूसरी बात है तब हम उपर का दूद बाल के मलाय हटा के पिलाने के लिए कहते है तुमारे सब तो ऐसा है नहीं तो तुम अपना दूदी पिलाना हाँ और कोई परेशानी हो तो जरूर आ जाना भेंजी नमस्ते अरे अब यह अब यह अच्छा लाला कैसे रहे तुम तुम थे लाली तो ठीक है ना ठीक है अच्छा तो बैंजी मैं आप जाओ अपने आदमी को मेरे पास भेज देना मैं संजा दूम यह उसे अच्छा बैट पोड़ी एगी है अस तरे वो नहीं आए श्रीमान चिंता मत न करो अपने चुट्टे ना मिली देवर आया है मेरे संग राम राम भेन जी राम राम आप बैठो ने जी ठीक है आप चिंता मतना करो अरे इसको भी अपने भागी आदा था यह कहने के इनके हाँ तो सभी जे कहते रहे हर बात में चिंता मतना करो अच्छा आओ बैठो बच्ची तो ठीक है ना हाँ जी आपकी किर्पा से फश्ट कलास है वो छे हपता की हाइगी है ना सो टिपटी का पहला टिका लगवाने लाए है क्या इकती दूर से टिका लगवाने लाए हो क्या तुम्हारे गाम होता है सब संदर नई जी वो अगले गाम मा है फिर भी कहां एक गाउं का फासला और कहां दस बारो मिलका सफर बेहन जी भाई साब को आप पर बड़ी सर्दा है गी है महां सब को आपके बारे में बतावे है और खास हिदायत करी कि यहीं लाना है भावी को क्यों मुझ में ऐसा क्या है जोटी का मैं लगाउंगी वो महां भी लग जाता तुम्हें इतनी दुरानी के तकलिप नहीं करने चाहिए थी इतनी छोटे बच्चों को लेकर इस तरह धूल में सफर करना आपने भली चिंता करी अच्छी दरा लपेट कर लाएं हैं बच्चे को फिर भी धूल तो गई होगी धूल से कुछ ना होएं बच्चों को आप देखना जरा बड़ी होवेगी ना तो मुट्टी भरबर के मिट्टी खावेगी बच्चों को कुछ ना होएं बहन जी आप चिंता मत ना करो अच्छा अच्छा बच्ची मिट्टी खाएगी और तुम देखते रहोगे उपर से मुझे कहते है आप चिंता मत ना करो पसंती मिट्टी हर्गिज मत खाने देना मिट्टी खाके जाने क्या-क्या बीमारिया लगती है बच्चों को तुम्हारे उधर, तुम्हारे उधर मिट्टी खाने को भी अच्छा बताते हैं। अजी वो बड़े बुडों ने का है, हाजमा मजबूत हो जावे। ओफो, क्या-क्या चीजे सोचके निकालते हैं ये लोग भी। बैन जी, हमें पता ना, अब आपने संजादी बात, तु ने खान देने के, आप चिंता मतना करो। सची बैन जी, ने खान देने के, आपकी कसम। देख रही है, कसम भी खा रहा है तेरा देवर, तु मेरी। सोरी, अपने सर की कसम। कोई कसम असम की जरूरत नहीं, बस ध्यान दखना। आप चिंता मतना करो। जी, बस इसे सुई लगा तू। देखो जेरा बच्ची को, इसे बुखार तो ना रहा आप पिछले दो-चार दिनों में। ना जी। अहाँ जी बहन जी, होया हा। कब होया। तेरे भहिया कोई होसना रहवे, तुझी क्या पता होगा। भहन जी, पिछले हपता छोटी ननत को बगल वाले केंदर में लेके जाना पड़ा। दो घंटे के लिए बच्ची को इसके भहिया ने संभाला। आके देखा, तो बदन तपरा विचारी का। पुछा तो कहन लगे, बच्चो का बदन तो नूही गरम रहवे। भला बताओ, फिर उल्टे पाउं भगी के इंदर को। भेंची को दिखाय तो पता चला। तो डिगरी बुखार है मेरी बच्ची को। उन्होंने खुराग दी, तब जाके उत्रा कहीं। कान में क्या डाल रहे हो। कुछ नहीं, तीली आगी, माच उसकी। क्यों? अंदर अंगिठी जलानी है क्या। बसंती, तेरा देवर तो बस। तेरे आदमी से भी दो हाथ आगे हैं। कान में तीन के नहीं डालने चाहिए, जखम हो सकता है। और अगर गलत इसे पर्दे को चोट लग गए, तो बस, बहरे हो जाओगे। अच्छा। अच्छा। जैसे तुम्हें ये बात मालूम ही नहीं थी। नहीं जी, पता तो ही। फिर? यूही। सोरी। फिर मत करना। आप चिंदा मत करो, बहन जी। भावी, बताना, बहन जी क्या पूछ रही है। बसी दो दिन में उतर गा बुखार, फिर ना हुआ। चलो कोई नहीं, कौशलना, डीपी टीका टीका टेयर कर। पर इसे तो बुखार है, अभी कैसे लगा सके टीका। मैंने तुझे पहले भी बताय था ना, अब जरा ध्यान से सुन। बच्चे को सारे टीके सही वक्त पर लग जानी चाहिए। उसमें देर नहीं होनी चाहिए। और सबसे जरूरी बात यह है, कि खतरनक बीमारियों से बच्चों की रक्षा की जाए। पुखार का तो फिर भी इलाज हो सकता है। लेकिन अगर सही वक्त पर टीका नहीं लगा, तो बच्चों को खतरा हो सकता है। समझ गही। चल टीका तयार कर। पहन जी, धरत तो ना होने का। धरत तो होगा। दो एक दिन होएगा भी। लेकिन इतना ज्यादा भी नहीं होगा। आप खिंता मत ना करो जी। खुले पर नहीं। डीपी टिका टिका जान पर लगता है। देखे। बस बस, वो गया जी। जी टिका वी आग-दस महीने में दो बार और लगेगा। जी वो पोलिय की खुराकी भी कही है। खुले जाएंगा। खुले जाएंगा, खुले ब्रक श्राना तम। इसकी भी अगले आठ महीने में दो खुराकी और दी जाएंगी। आप चिंता मत ना करो जी इतनी दुरान की कुई जरूरत नी निजदीक वाले संटर पर चली जाना लाओ काड निकालो भरदू कारट? हाँ वो तुम्हारा काड जो था जिसमें इसकी पहड़ाईश पर बसी जी का टिका दर्श किया था वो तो है ना जी नहीं है? मतलब? आप चिंता मत ना करो घर में होगा की? जावेगा कहा? मतलब ये कि तुमने इसे ध्यान से नहीं रखा और वो खो गया मैंने तुमसे कहा नहीं था समाल के रखने के लिए जी वो औशल्या एक काड निकाल अपकी बाद ध्यान से रखना जब कोई टीका लगेगा या कोई खुराख दी जाएगी तो इसी में दर्ज होगी बच्ची का नाम क्या रखा है? उसा उसा? और तुमारे मिस्टर चिंता मत ना करेजी का क्या नाम है? यह ना बताने की एक बोलना मिस्टर परमोद राना आई सुरेश राना परमोद राना कौशल्ला रिजिस्टर हमसे देखके नमबर बगड़ा भर ले और एक कागज में टीको का पूरा करेकरम लिख ले ताकि इसे वक्त पर टीका लगना याद रहे ना मैं लिख लेता हूँ बैंजी और ससुराल में सब ठीक ठाथ लिखो टीको का कारिया करम टीको का किरिया करम ये का लिखा है ठीको का किरिया करम ठीको का किरिया करम किरिया करम नहीं भले आदमी कारिया करम दिखाओ इटीको भी गलत लिखा है बड़ी E की मातरा लगेगी और O की मातरा पर बिंदिल लगेगी हाँ, और कार्यकरम ऐसे लिखते हैं कार्यकरम टीको कार्यकरम सिर्टारा पर बच्चे की पैदाइस पे कौन सा टीका लगे है पैदाइस पे? जे टीका और कब-कब लगे है और? जे तु नजत영़ा लोता सी ल Séरie क्या ना बताया? एरी? क्या नो बताया? पीत फिरते चुगली शुरू करतें आरी BC जी के टीके का कहां बताया तेने? अच्छा, खुद भूल गई और इलजाम मेरे पे बताया ना था पैदाईस पर लगे अरे उसके बाद कब कब लगे? ये तो ना बताया हाँ, ये ना बताया मैंने पहे, मैं कैसे बता दूगी? ये तो तुझे सुख्या ही बतावेगी ये ही लगे है जे उसके बाद ना लगता? ना अरे, तो फिर तो मैंने ठीक ही का आए हाँ, हाँ, कहा है तो दिया कि तेने ठीक बताया है एक बेर में ही जंजट खतम अब तुझे बता कि जे कौन से बीमारी के लिए होवे है वो तो मुझे मालूम तुबता जे लग जाये तो बच्चे को तपेदी का खत्रा ना रहता हाँ, टीवी का टीका होवे है जे सोनदे, अब तुबता छे हफते की उमर में कौन सा टीका लगे है? डिप टीका हाँ? अरी डिप टीका ना, डीपी टीका जे कौन से बिमारियों के लिए होवे है जे बता काली खासी, गलगोटो, और टिटनस साबस और भी कोई दवा देवे है इस उमर में? वो देवे है ना, पोलिया की पहली खुराक याद है गया पोलिया नहीं, पोलियो गीतर तू बता, तीन महीना से एक साल तक की उमर में क्या देवे हैं बच्चे को? वो छे हफता वाली देवे है, दो दो बार अरी ऐसे ना, नाम बता टीके और खुराक का बता तो दे सोना देईने अरी मैं तेरे मुंसे सुनना चाहूँ सुन रही हूँ जीता, सब सुन रही हूँ मैं अब ज्यादा दाथ मना कारे, जो पूछा गया है उसका जवाब दे अच्छा सुन तीन महिना से एक साल की उमर में बालक को टी-पी-टीके दो टीके और पूलियों की दो खुराक देवे हैं इससे बालक को काली खासी गलगुट्टू और टिशनिस का खत्रा ना रहता और बालक पूलियों से भी बचा रहे हैं बोल एक बार और दोरा दूँ बस बस जह मखोल की बात ना है तुझे बता कि पूलियों होवे क्या है अरे वही ना जिसमें बालक की टांगे सूख जावें अंकी ताकत चली जावें जैसे लखुआ सा मार गया हो ठीक है रही ना हाठीक है पर पोलियों हातों में भी है सके और अकर छाती में हो जाए तो बच्चा बचे ही ना यानी पोलियों की खुराग देने में इत्ती सी भी लातरवाई ना होवे राम प्यारी नो महीने से सबा साल की उमर में कौन सा ठीका लगे है उससे तो कुछ पूछी ना रही है अब मेरे पीछे हाठ धोके पड़ी है ए तेरे से दुबारा पूछ लिया तो क्या है गया जीब गिज जागी तेरी मेरी जीब को तो कुछ ना होता इन छोक्रियों से सब्सक्राचबाई तो मूं में पड़ी पड़ी इनकी जी मोची हो जागी पूछ मुटी से पूछ अच्छा बाबा तु ही बता बड़ी हो रही है खशरागा और क्या क्हसरागर इनकी अजिब भूरी तरह बता नजिक तरीका और फूट दिया खशराका कि इस उमर में लग है खसरा का ठीका हाँ नौ महिने से सवा साल की उमर में लगे है खसरा का ठीका बस खुस या और पूछे कुछ मुझ ले मैं कोई डरूंगा अरी इस बड़ बोली से भी तो पूछ पता तो चले उसा बैंजी से कुछ सीखे भी है यह यूँ यह मक्खी मारती रहे ना कुछ ना सीखती तुने जो इतना कुछ सीख लिया ना मेरे सीखने को कुछ छोड़ा ही ना अरी जे तो पूरी डाक्टरानी है गई है क्या खटा खट समझावे है सब को अपकी जब तेरे अगला बच्चा होगा ना तो यही करावेगी सारे टीके लगवावेगी देख लीज़यो बहया ना हो तो और यह बस भी करे ना तू तो हर बकत ही मक्वाल करती रहा वे बस चुपे अज़ाब को सल्या तू बता डेर साल से दो साल की उमर तक क्या क्या देवे हैं डीपी ठीका चौथा ठीका और पोलियो की चौथी खुराक बस एकदम सही DPT का चौथा टीका और पोलियों की चौथी खुराक है गई तसली आपकी जब बच्चा ठेर है तो बे धड़ा किसी के पास जाई हो ए घीता, तू ना मानगी, बज चुप है जा अच्छा, जे तो सब है गया पूरा अब इतना सब याद रहेगा हमें क्या पड़ी है, जे सब याद रखने की हमारे बच्चे तो बड़े हो लिये जे बात मतना कैसो न देई कितने साल का है तेरे मुन्ना दो ढ़ाई साल का न और टीके तो लगे हैं सोला साल की उमर तक पांच साल की उमर में तेरे मुन्ने को दो टेके लगेंगे और दस साल की उमर में फिर एक लगेगा और आखरी टीका लगेगा सोला साल की उमर में पर जी मैंने इत्ते दूर की ना बताई टीकों और खुराकों का सही टैम होवे है जिसमें लग जाने चाहिए अब तो हमारे गाह में सेंटर है गया है बेहन जी से पूछ लो कि जी ये टीका तो लग गया और अगला अब कब लगेगा और जब अगली भी उर जाओ तो अगले की पूछ लो बज्जे मतबल है मेरा तो एक मिनट सुख्या एक मिनट ये सारा पिरोग्राम तो इनकी कापियों पर उतरवा दे कापी में उतरनी की क्या जरूरत है देख सुना देख ये पिरोग्राम तो दो साल की उमर के टीकों और दबाईयों का पिरोग्राम है ये तो बहुत जरूरी है ये याद भी रहना चाहिए पर जो लिखा रहेगा तो अरोस पड़ोस के लोगों को भी तो बता सको तूं और फिर कल को पोते-पोतियों के काम आवेगा फिर कल जे लड़कियां भी तो बड़ी होंगी यह भी तो याद रहना चाहिए ठीक है, उतारो लिशेगरी लेकिन मासी आज तो 25 में पार्ट के लिखाए करने थी तो ठीक है, पहले वो कर लो, बार में पिरोग्राम उतार ले ना एक कोशल लिया, तो अब सम्हाल लेरी शा, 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 शा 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 शा